Hey guys, welcome back on Indian reaction on cricket. तो फिलहाल इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का टेस्ट मैच चल रहा है, तो इंडिया का जो परफॉर्मेंस है वो अप टू मार्क नहीं है जो होना चाहिए। तो लेट्स चलो गाइस सुनते हैं pathanbhai क्या बोलते हैं अब दिस टीम। लेट्स
तो भाई एक बात तो पक्की हो गई कि Whitewash होने से team india बच गई, और उन लोगों को अब कल पता चलेगा जो स्पेशली rohit sharma को लेकर काफ़ी ज़्यादा बातें कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, क्योंकि ये वो टीम है जो अभी कुछ ही महीनों पहले वर्ल्ड कप जीत के आई है। लेकिन भाई एक सीरीज़ को लेकर <clears throat> बहुत सारे लोग जो हैं वो इतना पागलपन पे उतर आते हैं कि rohit sharma को भाई देखे टीम के अंदर तो किसी ने भी परफॉर्मेंस नहीं की, लेकिन दुश्मन rohit sharma के इतने भरे पड़े हैं कि मैं आपको गिनवा नहीं सकता।
जज करते हैं,
क्योंकि भाई ये सिर्फ team india के नहीं, ये पूरी दुनिया का ये उसूल है, cricket फैंस का ये उसूल है, क्योंकि cricket जो देखने वाले लोग हैं उन्होंने ये उसूल बनाया हुआ है कि अगर ओपनर कुछ करके नहीं देते तो बस यार पूरी टीम जो है इसने खराब कर दी, इसी ने ही हराया है, ये किया है, वो किया है। लेकिन स्ट्रॉन्ग कमबैक होगा कल rohit sharma का, और ये टेस्ट मैच जो है ये ज़रूर हिंदुस्तान जीतेगा। Whitewash से तो बच गए।
करेक्ट।
आज जो है अश्विन ने और रविंद्र जडेजा ने जो है आज बचा लिया भाई।
<clears throat>
सच बोलूं बहुत बढ़िया बॉलिंग की है। और भाई वाशिंगटन सुंदर ने, अश्विन ने तीन विकेटें ली है, जडेजा ने चार विकेटें ली है। वाशिंगटन सुंदर लग रहा था कि आज जो है वाशिंगटन सुंदर भी जो है चलो जो भी है अच्छा था जो भी था, उसकी एक विकेट है, अर्शदीप सिंह की एक विकेट आई। सिराज को बॉल ही नहीं दी भाई, सिर्फ फील्डिंग करवा रहे, उसको बॉल ही नहीं मिली, उसने एक ओवर तक नहीं डाला। तो यार अगर उससे बॉलिंग नहीं करवानी तो फिर अक्षर पटेल को ले लेते, अक्षर पटेल आ जाता तो मेरे को नहीं लगता कि यार इतना लंबा ये मैच जाता।
नहीं यार, मतलब कैसा ना, देखो <clears throat> अश्विन और सुंदर, ठीक है, अश्विन सुंदर जडेजा, ये है तीन लोग हैं जो स्पिनर है। अगर समझो फास्ट फास्ट लाइक आकाशदीप, ठीक है, अगर उसको थोड़ा सा अगर इंजरी हो जाता है तो उसका रिप्लेसमेंट सिराज है, ऐसा ऐसा। तो ये उसके हिसाब से उन लोग ने फास्ट बॉलिंग एक होना चाहिए यार, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई फास्ट बॉलर ही नहीं लिया कुछ, ऐसा नहीं होना चाहिए।
आज ही जो है आधा फैसला लग तो अभी भी रहा है कि जो है इंडिया जीतेगा ये तीसरा टेस्ट
देखो गाइस अभी भी वन फोर्टी थ्री है, एक विकेट बाकी है, ठीक है। अगर समझो डेढ़ सौ, पता नहीं यार, मतलब अभी कैसा ना ये पिच पिच जो है वो सही नहीं है, मतलब बहुत स्पिन स्पिन ट्रैक है भाई, अभी कुछ भी बोल नहीं सकते। वन फोर्टी थ्री भी एक चैलेंजिंग स्कोर है इन टेस्ट मैच, जो पिच के हिसाब से जो कंडीशन है ना उसके हिसाब से बोल रहा हूँ। तो लेट्स सी क्या होता है कल, कल पता चलेगा भाई असली <laughs> क्योंकि हम खुद सब डरे हुए हैं, हम इंडियन खुद डरे हुए हैं भाई कि Whitewash ना हो जाए यार। Let's see.
मैच।
सीरीज भले न्यूजीलैंड जीत गई हो भाई, ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया पूरी ज़िंदगी जीतता रहे, टी ट्वेंटी भी जीतता रहे, टेस्ट भी जीतता रहे, वनडे भी जीतता रहे, ऐसा नहीं हो सकता।
इंसान है यार, वही वही करेक्ट यार, कॉम्पिटिटिव मैच में यार सही है, खेलने के लिए, जीत, जीतने के लिए।
सामने वाली टीमें भी जो है कोशिश करती है। तो भाई वो न्यूजीलैंड स्ट्रॉन्ग टीम बन गई, उन्होंने अच्छा टेस्ट मैच खेला, लेकिन साथ साथ में इंडिया की टीम में थोड़ा बैटिंग में जो है परफॉर्मेंस सही नहीं रही। अब अगर सिराज को सिर्फ फील्डिंग के लिए रखना है तो फिर यार अक्षर पटेल से करवा लेते, उसको ले लेते इसकी जगह, चलो कोई बात नहीं, वो तो अलग बात है। लेकिन कल जो rohit sharma कम बैक करेंगे उन सब लोगों के मुंह पे थप्पड़ पड़ेगा जो rohit sharma को लेके मीडिया पे उल्टे सीधे बातें कर रहे हैं। बहुत बहुत सारे लोग तो यहाँ तक उतर आए कि यार अब इनको निकलना चाहिए, निकालो virat kohli और rohit sharma दोनों को निकालो। समझ में नहीं आता, जब जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिताया, जब उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान किया कि भाई अब हम जो है टी ट्वेंटी नहीं खेलेंगे, और virat kohli, rohit sharma, तब यही लोग रो रहे थे यार अब तो मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ वर्ल्ड कप जिताया था ना यार, <laughs> यार अब तो मज़ा नहीं आएगा, अब कैसे खेलेंगे, ये होगा वो होगा। अब जब यहाँ पे एक सीरीज हारे टेस्ट मैच में, अब बोलते हैं इनको यहाँ से भी निकालो। <laughs> एक न एक जवान के लोग हैं ये, और ना भाई एक दिमाग के लोग हैं, कभी क्या सोचते हैं तो कभी क्या सोचते हैं। तो ऐसे cricket फैंस से ना होना ही बेहतर है। और ऐसे cricket फैंस जो है इन इनकी ज़रूरत भी नहीं होती cricket को, जो ऐसे लोगों की ज़रूरत, जो गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं ना, तो ऐसे लोगों की ज़रूरत नहीं होती।
सही है।
एनीवे ये बात तो कंफर्म है, एडवांस में बता रहा हूँ कि Whitewash से तो टीम बच गई, चलो शुक्र है।
सो गाइस अब अब मैं आ, दो चार चीज़ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो जो rohit sharma और जो virat kohli है ना गाइस, ठीक है, उन लोगों को अभी उनका मेन एम यही है कि भाई डब्ल्यू टी सी, ठीक है, वो एक ट्रॉफी उठाए, ऐसा ड्रीम है rohit sharma का और virat kohli का, और जितने भी प्लेयर्स हैं सब लोग का ड्रीम है, ऐसा नहीं कि virat kohli स्पेशली, तो सब लोग का ड्रीम है कि डब्ल्यू टी सी का एक वो उठाए और एक ओडीआई का जो वर्ल्ड कप है भाई एक वो उठाना भाई, ठीक है, ये है, ये ड्रीम है। तभी लोग, तभी लोग रिटायरमेंट अनाउंस कर देंगे। तो let's hope for the best कि भाई इंडिया डब्ल्यू टी सी फाइनल खेले और, अ, फुल वहाँ पे फुल परफॉर्मेंस करे, वहाँ पे चोक ना हो बस। ऐसा इंडियन बैट्समैन मतलब rohit sharma ऐसा मतलब जो क्वालिटी है वो वहाँ पे दिखे, वो मैच में जो मेन जब चाहिए तब निकले, ठीक है। ये मैच में चल जाता है, चल सीरीज रखा है, अब थोड़ा पॉइंट्स की जरूरत है, अभी इंडिया को सब मैच जीतना जरूरी है। तो let's hope for the best and कल इंडिया Whitewash कर देगा, मजा आ जाएगा। इंडिया Whitewash नहीं करेगा, सॉरी, इंडिया वाइट Whitewash होने से बच जाएगा। तो गाइज आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आ गया होगा, ठीक है। अगर आप लोग नए हो मेरे चैनल पे, आप लोग प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching guys, stay blessed and stay happy guys, thank you so much.